स्थायी समिति सदस्य के चुनाव को मेयर डॉक्टर शैली ने बताया असंवैधानिक, कहा पाँच अक्टूबर को दोबारा होगा। पूर्व मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल व पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने भाजपा पर निशाना साधते हुए पूरी चुनाव प्रक्रिया को मेयर के अधिकारों का हनन बताया है। चुनाव का परिणाम आने के बाद मेयर ने कहा कि भाजपा असंवैधानिक तरीके से बार बार सदन को चलाने की कोशिश कर रही है। मेयर होने के नाते यह मेरी ज़िम्मेदारी बनती है कि स्थायी समिति के सदस्य का चुनाव निष्पक्ष और पारदर्शी तरीके से संपन्न हो। एमसीडी कमिश्नर को पत्र लिखकर निर्देश दिए हैं कि शुक्रवार का चुनाव पूरी तरह से गैरकानूनी है। बृहस्पतिवार को सदन में चुनाव कराने की तारीख पाँच अक्टूबर तय की गई थी। चुनाव उसी दिन होगा। जनता को गुमराह करने की साजिश, कांग्रेस। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष देवेंद्र यादव ने शुक्रवार को कहा कि आप भाजपा की खींचतान की वजह से कांग्रेस ने स्थायी समिति के चुनाव में हिस्सा नहीं लिया। वहीं उन्होंने केजरीवाल व मुख्यमंत्री आतिशी पर सवाल उठाते हुए कहा कि जनता के बीच जाकर टूटी सड़कों और बदहाल हालत का निरीक्षण केवल जनता को गुमराह करने की साजिश है। यह दिखावा केवल जनता की नज़रों में विश्वास बहाल करने का प्रयास है, जबकि वास्तविकता इससे कहीं दूर है। सरकार के असली फैसले केजरीवाल ही ले रहे हैं। केजरीवाल ने वर्षों से टूटी सड़कों को नजरअंदाज किया और अब खुद के ही समर्थकों से बुलवाकर यह दिखा रहे हैं कि छह सात महीनों से दिल्ली में कोई काम नहीं हुआ है। यह रणनीति जनता को गुमराह करने के लिए रची गई है, लेकिन जनता अब इन चालों को समझ चुकी है। केजरीवाल ने 10 सालों में कभी भी सड़कों, अस्पतालों, स्कूलों या चौराहों का निरीक्षण क्यों नहीं किया? जब दिल्ली में जलभराव, करंट लगने, नालों में डूबने और इमारतों के ढहने जैसी घटनाओं में 40 से अधिक लोगों की जान चली गई तो आप नेता कहाँ थे? पूर्व मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल व पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने भाजपा पर निशाना साधते हुए पूरी चुनाव प्रक्रिया को मेयर के अधिकारों का हनन बताया है। चुनाव का परिणाम आने के बाद मेयर ने कहा कि भाजपा असंवैधानिक तरीके से बार बार सदन को चलाने की कोशिश कर रही है। मेयर होने के नाते यह मेरी ज़िम्मेदारी बनती है कि स्थायी समिति के सदस्य का चुनाव निष्पक्ष और पारदर्शी तरीके से संपन्न हो। एमसीडी कमिश्नर को पत्र लिखकर निर्देश दिए हैं कि शुक्रवार का चुनाव पूरी तरह से गैरकानूनी है। बृहस्पतिवार को सदन में चुनाव कराने की तारीख पाँच अक्टूबर तय की गई थी। चुनाव उसी दिन होगा। जनता को गुमराह करने की साजिश, कांग्रेस। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष देवेंद्र यादव ने शुक्रवार को कहा कि आप भाजपा की खींचतान की वजह से कांग्रेस ने स्थायी समिति के चुनाव में हिस्सा नहीं लिया। वहीं उन्होंने केजरीवाल व मुख्यमंत्री आतिशी पर सवाल उठाते हुए कहा कि जनता के बीच जाकर टूटी सड़कों और बदहाल हालत का निरीक्षण केवल जनता को गुमराह करने की साजिश है। यह दिखावा केवल जनता की नज़रों में विश्वास बहाल करने का प्रयास है, जबकि वास्तविकता इससे कहीं दूर है।